हेलो गाइज नमस्ते आप सबको और कैसे हैं आप सब आशा करता हूं सब कुशल मंगल तो आज मैं लाया हूं आप लोगों के लिए फिजिक्स का एक एक्सपेरिमेंट तो यह एक्सपेरिमेंट का बेसिस अगर हम जाने तो यह लेवन्थ के चैप्टर थर्मल प्रोपर्टिस ऑफ मैटर का है जहां हम गैस के प्रेशर वॉल्म और टेंपरेचर से रिलेटर काफी सारा लौ पढ़ते हैं बॉइस लौ चाल्स लौ गेल उसे लौ लखा गए उस बॉटल में राइज हो रहा है पानी उस बॉटल में चड़ गया यह तो कुछ अजीब है पानी पूरी बॉटल में उिल्टा भर गया वाव चलिए देखते हैं हुआ क्या तो यह एक्सपेरिमेंट को जानते हैं तो हमको सबसे पहले लेना है एक ग्लास का पानी एक दम boiling water होना चाहिए 100 degree Celsius तः गरम पानी डालने से यह होगा कि यह जो बॉटल का अंदर है पॉटल के अंदर जो इनर लेयर है बॉटल का वो 100 degree Celsius पे आ जाएगा तो बॉटल अंदर से पूरी तरह गरम हो चुका है, थोड़े देर रुखते हैं, फिर इस गरम पानी को हम return, निकाल देंगे, अब हुआ क्या है, अंदर से बॉटल एकदम गरम है, बॉटल के अंदर full steam है, गरम steam, 100 degree Celsius पे, 100 degree वाली steam है, और अब हम इस बॉटल को उल्टा, इस red color वाले पानी में डा है, यह पानी फिर से rise होना start हो गया guys, पानी rise हो रहा है, और यह देखिए क्या, उल्टी बॉटल वरने की निंजा है टेकनिक, तो यह बॉटल उल्टा करके भर गया, ओके, तो यह रहा, thirsty bottle experiment, तो बॉटल इतना thirsty है, इसको रखने से, उल्टा ही रखने से, यह तो पानी पी आए, yes, यह बॉटल ने पानी पी लिया, खुद खीच के पानी पी लिया, wow, so this is a thirsty bottle, ओह, thirsty bottle, चलिए देखते हैं, क्या है, इस experiment में समझते हैं, इसके पीछे का physics, चलिए guys, देखते हैं इसे, क्या चल रहा है यहाँ पे, तो हमने देखा, उस वीडियो में, आपने देखा ह होगा, कि इस bottle को हमने उल्टा रखा है, लेकिन फिर भी यह पानी को सक कर रहा है, जैसे कि मानले यह bottle पानी पी रहा है, it is called a thirsty bottle experiment, तो ऐसा तो हम डेली लाइफ में नहीं देखते हैं, हमको bottle अगर भरना होता है, तो bottle सीधा रखके उसमें, ऊपर से पानी डाला जाता है, यह हम bottle को उल्टा कर रहा है, और यह खुद से पानी पी रहा है, तो चलिए देखते हैं इसके पीछे क्या physics involved है, तो हमने इस experiment को करने से पहले, क्या किया तो हमने सबसे पहले इस bottle को लिया था, एक glass का bottle लिया हमने, यह रहा हमारा bottle, और इस bottle के अंदर हमने डाला था hot water, गरम प कालने से हो गया क्या, यह जो bottle का inner surface है, यह गरम हो गया, पानी के इतना गरम हो गया, पानी, hot water, जो boiling water होता है, जो बलता हुआ पानी रहता है, वो 100 degree Celsius पे होता है, boiling point of water is 100 degree Celsius, अब हुआ क्या, जब हमने यह गरम पानी निकाल दिया इसमें से, तो पानी तो निकल गया, मगर उसके अंदर बचा क्या है, steam, गरम steam या गरम हवा, इसके अंदर जो हवा है, वो काफी गरम है, और हमने पढ़ा है physics में की, volume is directly proportional to temperature, volume is directly proportional to temperature, यह हमने पढ़ा है, तो आप मुझे बताइए, अगर यहाँ temperature बढ़ चुका है, इस particular steam का, इस particular steam is at 100 degree Celsius, तो इसका अगर temperature बढ़ चुका है, तो जाहिज से बात है, इसने ज़्यादा volume occupy कर लिया, as compared to the gas at room temperature, जो हवा room temperature पे होती है, उससे कहीं ज़्यादा, इसने volume occupy कर लिया, तो एक थोड़ी सी gas, एक छोटी सी gas, इसके अंदर expand हो गई है, तो gas का, जो actual quantity है, जो amount है, वो बहुत कम है, लेकिन उसका temperature बढ़ने से, उसका volume बढ़ गया है, volume is space occupied by an object, तो थोड़ी सी हवा ने इस पूरे bottle का space occupy कर लिया, अच्छा, तो अभी तो bottle गरम है, तो उस हवा ने पूरा, उस थोड़ी सी हवा ने पूरा space occupy कर लिया है, बट जैसे कि हम इस bottle को थंडे पानी में उल्टा करते हैं, ये है cold water, और आप लोग identify कर पाए, ये rise of water, इसलिए वहाँ पानी को color कर दिया था, उसको red color कर दिया था, तो ये है cold water, थंडा पानी, तो जैसे ह हम इस bottle को इसमें invert करते हैं, तो होती क्या है, ये जो steam है, ये जो steam इसके अंदर 100 degree Celsius पर है, उसका पहला layer, ये जो नीचे है, ये तुरंत इस थंडे पानी के contact में आता है, जैसे वो थंडे पानी को touch करता है, वो क्या होने लगेगा, उसका temperature low हो रहा है, और जैसे उसका temperature low पानी को उसने छुआ, वैसे उसका temperature, अब क्या हो रहा है, जैसे उसका temperature low हो रहा है, उसका volume reduce हो रहा है, और अब उसका volume कम हो रहा है, तो जैसे वो gas volume कम हो रहा है, अब थोड़ी सी हवा, जो थोड़ी सी हवा थी, जिसने यहाँ temperature बढ़ने से बहुत जादा space occupy कर लिया था, अब वो जो थोड़ी सी हवा है वो फिर से जैसे ठंडे हो गई वैसे फिर से वो अपने थोड़ी सी जगे ले लेगी तो जब यहां उस गैस ने अपना छोटा सा जगे फिर से ऑकिपाय कर लिया है तो जाहिर सी बात है जब गैस ने थोड़ा जगे ले लिया तो बाकी जगे म to low pressure fluids में क्या आजाते है anything that can flow is fluid okay so water air यह सारी के सारे fluids है अच्छा अब देखते हैं हो कह रहा है यह जो बाहरी पानी है यह जो बाहर है यह हमके हमारे उपर हम सब के उपर क्या लग रहा है atmospheric pressure लग रहा है तो यहां तो सब के उपर atmospheric pressure लग रहा है तो क्योंकि बाहर atmospheric pressure है और अंदर एक low pressure zone create हो गया इसका मतलब कहीं न कहीं यह जो पानी है यह high pressure में है यह थंडा पानी है यह high pressure में है और अंदर एक low pressure zone create हो गया है जहां थोड़ी सी हवा थी वो अब सिकूड गई जो हवा यहां फैल गई थी वो temperature बढ़ने से अब temperature तम होने से वो आवा सिकूड गई है और यहां एक low pressure zone create हो गया और यह low pressure zone create होते ही यह high pressure में जो पानी है वो इसके अंदर rise होने लगे तो हम देखेंगे जब हमने वो छोटा सा straw रखा था तो उस straw के रस्ते से वो एकदम बॉस्ट होके पानी एकदम उपर ऐसे full जड़ी की तरह rise हो तो इसके अंदर यह low pressure create होने के कारण water flow होने लगता है तो गाइस कैसा लगा आपको यह experiment अगर आपको एक्सपरिमेंट पसंद आया हो तो इसे video को like करिएगा चैनल को subscribe करिएगा और दूसरों लोगों में भी इसे share करिएगा चलिए गाइस बाइ में चलिए कर जड़ने और दूसाफ बढाल किया होँगा चैनल की को आपको यह झाया अज़ाई कझा तो यह थेता हैं अधर करिएगा लग झाया किएगा जड़ीर किया में इस....